नमस्ते मेरा नाम डॉक्टर अमोल दीपक केड़कर है मैं एक साइकाट्रिस्ट साइकोलोजिस्ट सेक्स स्पेशलिस्ट देडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ हमारा खुद का हॉस्पिटल है केड़कर हॉस्पिटल मैं विछले तीन साल से आकवला में प्रैक्टिस कर रहा आज मैं टॉपिक आपके सामने लेकर आया हूँ वह बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है लेकिन यह टैबू है इसली लोग उसे बोल नहीं पाते इसली उसे डिसकस नहीं कर पाते यह टॉपिक है सेक्स टैबलेट बहुत सारे लोग हमारे आते हैं अच्छे उच्छ शिक्ष से तो हमें सेक्स के कोई टैबलेट डीजिए जिससे हमको अच्छा लगे मैं उनको पूछता हूँ कि ऐसा क्यूं तो वो लोग बोलते हैं कि विछले एक दो साल से मैं ऐसे ही ओर दा काउंटर फार्मसी में जाके सेक्स टैबलेट खाता हूं मुझे टेंपररी अच्छा उसे ले कर आप टेंपररली मजा लेते हैं और फिर बाद में जो प्रॉब्ले में वैसा का वैसा है रहता है मैं इसके कंप्रीटली विरोध में हूँ और मेरा है मानना है ओवर दे काउंटर फार्मा से अगर आप सेक्स टैबलेट ले रहा है तो आप खुद के लाइफ को ख सेक्शल प्रॉब्लेम्स आपको अगर आप फेस कर रहे हो तो सबसे इंपोर्टन है कि आपने आपके साइक्ट्रिस्ट के पास जाकर आपके सेक्स लॉजिस्ट के पास जाकर ट्रीटमेंट लेनी चाहिए psychologist या sexologist के पास जाना important क्यों है इसका important reason यह है कि 75% लोगों को जिनमे sexual problems होती है उनमे 75% लोगों को underlying कुछ नो कुछ psychological problem जरूर होती है तो इसलिए जब psychiatrist sexologist के पास जाते है तब हम as a psychiatrist वो psychological problem से deal करते है जिसके कारण वश वो व्यक्ति को sexual dysfunction हो रहे हो खाली sex tablet ले लिया और बाद में जाके भूल गए यह इसका reason नहीं है क्योंकि underlying जो problem है वह वैसी है कितनी बार भी आप sex tablet खाएंगे आपको temporary आराम मिलेगा लेकिन जो problem है वैसे का वैसा ही रहेगा तो जब ऐसे लोग हमारे पास आते है तब हम उनका diagnosis करते है उनका counselling करते है और उनका treatment करते है और फिर हम वो problem के अनुसार उनको दवाया लिख के देते है जिसके कारण वो व्यक्ति का फाइदा हो सकता है अगर आप sex tablet ले रहे होंगे दोस्तों के बोलने पर फार्मा के बोलने पर या कोई भी जनरल प्रैक्टिशनर के बोलने पर तो मेरा ऐसा कहना है सजेशन है आपके वैसा आप नहीं करें सबसे important है कि आपने psychiatrist के पास जाना चाहिए और अपनी problem बतानी चाहिए हमारे पास ऐसे बहुत सारी techniques है solutions है जिसको लेके जिसको use करके आपका जो tension है दिमाक में जिसके कारण आपको sexual problems हो रहा है erection difficulty आ रही है premature ejaculation हो रहा है ऐसे जो problems आ रहे है वो पूरी तरह हम ठीक कर सकते है और बाद में शायद ऐसा भी हो कि आपको tablet की जरुती न पड़े हाँ मैं यह मानता हूँ कि sex tablet हम भी prescribe करते है लेकिन proper diagnosis के बाद ऐसा randomly खाली prescribe करते हुए sex tablet अगर आप लेते है तो उसके वज़े से बहुत सारे side effects आपको दिखाई पर सकते है जो long term में आपको important बना सकते है हम जो sex tablet यूज करते है वो अच्छी तरह से diagnosis के बाद यूज करते है जिसको लेने के बाद वो व्यक्ती का to the point treatment होगा और बाद में temporary दवाई लेने के बाद उसके tablet से वो धिरे धिरे बन कर सकता है और पूरी तरह रहात से जिन्दकी जी सकता है जो sexual problems है जैसे शिग्रपतन, premature ejaculation, erection difficulties, importance, lack of desire मतलब इच्छान होना, lack of arousal, अलग-अलग परकार के जो sexual problems है वो सभी problems का solution है, problems है, उसका solution हमारे पास as a psychiatrist उपलब्द है आपको जबी भी लगता है कि आपको problem है, तो आप हमें जरूर contact कर सकते है मैं as a psychiatrist, sexologist, successfully पिछले 3 साल से sexual medicine clinic चला रहा हूँ और approximately 500 patients को हमने sexual problems में उनको अच्छा लगा है और वो follow up में आते हैं और बोलते हैं कि हाँ, हमें पूरी तरह रहा थे ऐसे कोई भी sexual problems अगर आपको आते हो, तो आप जरूर हमें विजिट करिए मैं अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो ये वीडियो को जरूर लाइक करिए शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए मेरा as a sexologist मेरा ये context है कि कोई भी वेक्ती को sexual problem है इंडिया में तो वो पूरी तरह ठीक होना चाहिए और उसने sexually fit जिन्दगी जीना चाहिए अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो definitely लाइक करिए और ज्यादा सी ज्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर करिए मैं जल्द ही अगले वीडियो लेके आऊंगा तब तक करें धन्यवाद पर ज्यादा चाहिए